हाय गाइस, मेरा नाम है आप सब देख रहे हो आप ही के चैनल diptanu shil को। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पेज growth at risk इसको लेके, क्योंकि पेज का ग्रोथ अगर एट रिस्क शो कर रहा है तो आप में से बहुत सारे क्रिएटर इसको लेके परेशान हो जाते हो, इसका कोई सोल्यूशन आप लोगों को नहीं मिलता है। सोल्यूशन कहां से मिलेगा जब आपको समझ नहीं आएगा कि पेज का growth at risk क्यों आया है, page recommendation क्यों डाउन है और पेज पे कौन सा वायलेशन आया हुआ है और वो वायलेशन कैसे जाएगा। तो ये सारे चीज आज के इस वीडियो से आप लोगों को क्लियरिफाई करने वाला हूं, ताकि आप लोग भी आपके पेज पे अगर पेज एट growth risk आए तो इसको कैसे समाधान करोगे, सोल्यूशन कैसे करोगे, उसको ढूंढ पाओ, समझ पाओ। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहना। दोस्तों अभी देख सकते हो ये एक पेज का मैं प्रोफेशनल डैशबोर्ड के अंदर page recommendation को ओपन करके रखा हूं, जहां पे साफ-साफ लिखा हुआ है growth at risk, और ये ग्रोथ पेज का रिस्क पे है। रिस्क पे अगर ग्रोथ जाएगा तो पेज का रीच कम हो जाएगा, पेज का रिकमेंडेशन कम हो जाएगा, पेज का ओवरऑल वायरल फैक्टर जो है वो कम हो जाएगा, क्योंकि पेज का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो Facebook का एल्गोरिदम गिरा देगा, घटा देगा। अब ऐसा केस क्यों होता है, पेज का growth at risk कब आता है? जब पेज पे कुछ ना कुछ वायलेशन होता है। यहाँ पे देख सकते हो नीचे लिखा हुआ है page has some violation. अगर ऐसा वायलेशन आपके पेज पे आएगा तो आपके पेज का जो रिकमेंडेशन है वो growth at risk पे आ जाएगा। अब क्वेश्चन ये आता है कि growth at risk आता है तो कुछ ना कुछ फ्लैग बिहेवियर Facebook के सिस्टम को मिलता है या Facebook का सिस्टम फाइंड आउट करता है हमारे पेज के अंदर, तभी तो पेज का growth at risk हो जाता है। मगर ऐसा हो जाता है तो इसको सुधार कैसे करें ताकि हमारा पेज का रीच जो है वो बढ़े, हमारा पेज का डिस्ट्रीब्यूशन बढ़े और हमारा पेज का ग्रोथ जो है वो घटे ना। इसके लिए आपको चीजें समझना बहुत जरूरी है। आज मैं ऐसे चीजों के बारे में जिक्र करूंगा जिसको अगर आप लोग समझ लोगे तो भले आपके पेज पे growth at risk आया हो, मगर फिर भी आपका पेज का रिकमेंडेशन चलता रहेगा, रिकमेंडेशन डाउन नहीं होगा, डिस्ट्रीब्यूशन बढ़ेगा और आप आराम से चैन से काम कर पाओगे प्लेटफॉर्म पे। दोस्तों ये आप growth at risk आने पे हमें लगता है हमारे पेज का रिकमेंडेशन डाउन हो गया है, जो कि बिल्कुल भी सच नहीं। हो सकता है growth at risk आने पे पेज का रिकमेंडेशन पे असर आए, पेज का रिकमेंडेशन रुक जाए, मगर हर केस पे growth at risk आएगा और पेज का रिकमेंडेशन बंद हो जाएगा ऐसा भी नहीं। फिलहाल जो पेज का अभी आप लोग एग्जांपल देख रहे हो, यहाँ पे भले growth at risk आया हुआ है, मगर इस पेज का रिकमेंडेशन को Facebook ने अभी भी बंद नहीं किया। अब ये मैं कैसे कह रहा हूं, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो page recommendation जो है वो ग्रीन है, ये स्टार में कोई कट नहीं लगा हुआ है और यहाँ पे कहीं पे भी नहीं लिखा है कि page recommendation को डाउन कर दिया है या बंद कर दिया है। जब आपके पेज का page recommendation बंद हो जाएगा तो आप जैसे ही page recommendation वाला पार्ट पे आओगे वहां पे आपको साफ-साफ दिखेगा पेज is not recommended. ये बात यहाँ पे कहीं पे भी जिक्र नहीं किया है। इसका साफ-साफ मतलब है भले पेज के growth at risk पे हो, मगर पेज का रिकमेंडेशन अभी भी कहीं से घटा नहीं है, कहीं से Facebook ने बंद नहीं किया। तो अगर आपको भी growth at risk दिखने के लिए मिले तो आप लोग समझ जाना आपके पेज पे कुछ ना कुछ पॉलिसी का वायलेशन हुआ है। बहुत सारे अलग लोगों को पेज का growth at risk अलग अलग पॉलिसी वायलेशन पेज पे होने के वजह से दिखता है। अब इस पेज के क्यों आया है ये देखने के लिए आप देख सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है page has some violation. इस पे ठीक जो वायलेशन डिटेल करके लिखा हुआ है इस पे क्लिक करोगे तो ही आपको पता चलेगा इस पेज का growth at risk पे क्यों है। तो मैं सबसे पहले यहाँ पे क्लिक करूंगा, जैसे ही क्लिक करूंगा मैं चला आया हूँ पेज स्टेटस वाला एरिया पे, जिसको हम पहले पेज क्वालिटी कहते थे। अब पेज क्वालिटी को Facebook ने नाम चेंज करके पेज स्टेटस कर दिया है, इसीलिए क्लिक करने पे पेज स्टेटस वाला पेज पे लैंड हुआ हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हो page has some violation, और ये रेड कलर नहीं है, येलो कलर है, यानी एट रिस्क पे है, मगर पूरी तरीके से पेज को रेड नहीं किया, रेस्ट्रिक्ट नहीं किया है, इसीलिए ये येलो कलर दिख रहा है। आपके केस पे कौन सा कलर दिखता है वो भी मैटर करेगा, रेड, येलो या ग्रीन। अब देख सकते हो यहाँ पे कम्युनिटी स्टैंडर्ड का एक वायलेशन हुआ है, और ये वायलेशन आया है पेज का जो एडमिन है वो ऐसा कुछ कंटेंट इस पेज पे डाला था जो कि कम्युनिटी स्टैंडर्ड जो होता है Facebook का, जो कम्युनिटी स्टैंडर्ड का गाइडलाइंस है उसको उल्लंघन करता है। और यहाँ पे adult nudity and sexual activity type का कोई न्यूज़ इस पेज पे चलाया गया है, क्योंकि ये एक न्यूज़ पेज है, और इसी के वजह से आप देख सकते हो Facebook took it down twelve month, बारह मंथ के लिए जो है एक वायलेशन लग गया है आ, इस पर्टिकुलर पेज पे, और इसी के वजह से पेज पे पेज का growth at risk है। ये वायलेशन एक है और नहीं आया है, इसीलिए ये एट रिस्क है। अभी और भी कम्युनिटी स्टैंडर्ड का वायलेशन आएगा, या इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट का वायलेशन आएगा, या फ्लैग बिहेवियर का वायलेशन आएगा, या फिर एंगेजमेंट वेट का वायलेशन आएगा, या कोई भी प्रकार का Facebook पार्टनर या कंटेंट मोनेटाइजेशन पॉलिसी का वायलेशन और भी आएगा, तो ये रेड होगा। और उस केस पे पेज का जो आप लोगों को अभी अभी दिखाया था रिकमेंडेशन, जो कि अभी एट रिस्क पे है, वो not recommended हो सकता है। मगर इस पेज के केस पे अभी क्योंकि एक ही कम्युनिटी स्टैंडर्ड का स्ट्राइक आया है, इस वजह से ग्रोथ को रिस्क पे रखा गया है, खतरा आया हुआ है, मगर इस खतरे के वजह से सब कुछ खत्म नहीं किया है, रिकमेंडेशन को बंद नहीं किया है। तो ये चीज आपको एज ए क्रिएटर समझना पड़ेगा, और ये भी समझना पड़ेगा कि ये जो पेज स्टेटस पे कोई भी स्ट्राइक आता है, वो भले कम्युनिटी स्टैंडर्ड का स्ट्राइक हो या कॉपीराइट स्ट्राइक, जब भी आएगा वो स्ट्राइक आपके पेज पे 12 मंथ यानी कि एक साल तक रहेगा। अगर फेक स्ट्राइक आता है और आप फाइट करके उस स्ट्राइक को हटा देते हो तब यहां से चला जाएगा। अगर स्ट्राइक कम्युनिटी गाइडलाइन का आए या फिर कॉपीराइट का आए और वो अगर जेन्युइन स्ट्राइक हो तो फिर यहां पे ये रिफ्लेक्ट करेगा 12 महीने तक, यानी कि एक साल तक। एक साल के बाद ऑटोमेटिकली Facebook इसको हटा देगा और फिर growth at risk जो अभी आ, पेज के रिकमेंडेशन पे शो कर रहा है ये चीज भी हट जाएगा और पेज का रिकमेंडेशन पूरी तरीके से तब सिर्फ ग्रीन शो करेगा, कोई अलर्ट पेज वायलेशन शो नहीं करेगा। ये चीज लोगों को समझ में नहीं आता और लोग क्या करते हैं, जैसे ही growth at risk देखते हैं तो खाम खा टेंशन में आ जाता है और फिर बोलने लगता है आप इसको फिक्स कर दो। अब ये चीज मैं कैसे फिक्स करूं जब Facebook कह रहा है कि आपके पेज पे कंटेंट जो है वो कम्युनिटी स्टैंडर्ड का उल्लंघन किया है और उसके वजह से हमने कम्युनिटी स्टैंडर्ड उल्लंघन करने के वजह से आपके पेज पे स्ट्राइक लगाया। अब इस केस पे मैं इसको तो हटा नहीं सकता, 12 मंथ हमें वेट करना पड़ेगा क्योंकि ये जो लगा हुआ है वो जेन्युइन था, उस कंटेंट में ऐसा कुछ था जो कि Facebook के कम्युनिटी स्टैंडर्ड को वायलेट करते हैं तभी ये आया है। अगर नहीं आता तो हम इस आ, जो स्टैंडर्ड का जो वायलेशन आया है उस पर जाके इसको डिस्प्यूट करते, यानी कि डिसएग्री करते डिसीजन को। और Facebook अगर फिर रिव्यू करके देखता हाँ जो Facebook ने दिया है इशू वो भले आ, उनके जो कम्युनिटी स्टैंडर्ड है उसको वायलेट नहीं करते हैं, उनके मिस्टेक के वजह से ये दिया गया है, उस केस पे वो इसको रिवोक करते तब भी ये इशू हट जाता। मगर यहाँ पे ये जो आया हुआ इशू है वो जेन्युइन है, तो उस केस पे हम कुछ नहीं कर सकते सिवाय एक साल के वेट। अब एक साल वेट करना है, इसका मतलब ये नहीं कि पेज का रिकमेंडेशन एक साल तक खराब रहेगा, ये सिर्फ आपका एक वार्निंग है, इसीलिए growth at risk बोला। अगर ये वार्निंग नहीं होता, दो तीन कम्युनिटी स्टैंडर्ड का उल्लंघन हो जाता, पेज स्टेटस खराब हो जाता, तो फिर यहाँ पे आपका page recommendation not recommended हो जाता, ये स्टार पे ऐसे मार्क लग जाता और फिर ये ठीक करना आपके लिए मुश्किल होता। वैसे तो मैंने page recommendation अगर खराब हो जाता है तो फिर उसको कैसे आप जल्दी जल्दी ठीक कर सकते हो, उस टॉपिक पे डेडिकेटेडली दो तीन वीडियो बना चुका हूं, पेज के लिए भी और प्रोफाइल के लिए भी। अगर प्रोफाइल डैशबोर्ड पे ओपन करके आपको दिखता है not recommended, वो वीडियोस देखो, उस पे बताए गए चीजों को फॉलो करो। मगर आज का जो टॉपिक है वो है growth at risk को लेके। तो growth at risk देख के आप लोग घबरा मत जाना, इससे रिकमेंडेशन आपका बंद नहीं होता है, कहीं पे लिखा नहीं है not recommended. अगर growth at risk है उसके साथ not recommended भी लिखा हो तब जाके आप पकड़ सकते हो कि आपका पेज का रिकमेंडेशन बंद हुआ। अब इस पेज के केस पे कोई रिकमेंडेशन बंद नहीं हुआ है और इसके वजह से इस पेज पे 12 महीने तक ऐसा नहीं है कि कंटेंट नहीं चलेगा। अभी कंटेंट डालेगा, अभी कंटेंट दौड़ेगा, अगर आपके कंटेंट में दम है और आपके पेज और प्रोफाइल का रिकमेंडेशन खुला है तो यहां से तो हमें पता चल चुका है, आपकी नॉलेज अगर होगा तो पता चल ही चुका है कि page recommendation पे जा रहा है। अब हमें देखना है ये पेज जिस प्रोफाइल से चलाया जाता है उस प्रोफाइल का रिकमेंडेशन ऑन है कि नहीं, क्योंकि प्रोफाइल से पेज पे कंटेंट डाला जाता है तो प्रोफाइल का भी रिकमेंडेशन ऑन रहना पड़ेगा। अगर प्रोफाइल का रिकमेंडेशन ऑन नहीं है और उस प्रोफाइल से पेज पे कंटेंट डालेंगे, जिस प्रोफाइल से पेज पे कंटेंट डाल रहे हो उस पेज का अगर रिकमेंडेशन खुला भी होगा तो भी आपको कंटेंट जो है वो रिकमेंडेड नहीं होगा अनटिल एंड अनलेस उस प्रोफाइल का रिकमेंडेशन ऑन हो, दोनों का रिकमेंडेशन ऑन होना चाहिए। एक आपका जी जिस आईडी से पेज पे कंटेंट डालोगे उस आईडी का रिकमेंडेशन खुला होना चाहिए, साथ में जिस पेज पे कंटेंट डाल रहे हो उसका भी रिकमेंडेशन खुला होना चाहिए, तो फिर आपका कंटेंट रिकमेंडेशन पे जाएगा, Facebook उसका डिस्ट्रीब्यूशन जो है बढ़ाएगा और उससे आपका रीच व्यू सब में फर्क आएगा और अच्छा खासा चलेगा। पहले इस पेज के केस पे मैं चेक कर लेता हूं जिस प्रोफाइल से कंटेंट को डाला जाता है इस पेज पे, उस प्रोफाइल का रिकमेंडेशन का क्या हाल है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैं उस पेज का जिस पेज पे कंटेंट डाला जाता है उसका प्रोफाइल पे आ गया और प्रोफाइल का रिकमेंडेशन भी खुला है। हालांकि growth at risk है सेम वायलेशन की वजह से, यहाँ पे क्लिक करूंगा तो आपको वही वायलेशन पे लेके आएगा। आप देखना पेज growth at risk, इस पे क्लिक करूंगा, फिर आप वही जगह पे आओगे जहां पे ये शो कर रहा है कि प्रोफाइल हैज सम वायलेशन, और प्रोफाइल से ही पेज पे वो कंटेंट डाल के कंटेंट पे इशू आया था, तो वो कंटेंट पे जो इशू आया था वो प्रोफाइल से कंटेंट पेज पे डालते हुए आया था, इसीलिए प्रोफाइल पे भी सेम इशू है। इसीलिए मैं कहता हूं प्रोफाइल पे अगर रिकमेंडेशन खुला है और पेज पे अगर रिकमेंडेशन खुला है तो ही आपका पेज पे कंटेंट डालने से वो कंटेंट दौड़ेगा, डिस्ट्रीब्यूशन मिलेगा। यहाँ पे प्रोफाइल पे growth at risk है और पेज पे भी growth at risk है, मगर रिकमेंडेशन कहीं से बंद नहीं है। ऐसा नहीं है कि प्रोफाइल नॉट रिकमेंडेड हो गया, ऐसा हो जाता तो फिर आपको रिकमेंडेशन नहीं मिलता, ऐसा नहीं हुआ है। इसका मतलब है इस प्रोफाइल से अगर पेज पे कंटेंट डाला जाएगा तो आपको रीच मिलेगा, भले growth at risk क्यों ना। अब ये मैं मुंह से बताऊं और हो जाए ऐसा तो ठीक नहीं है। चेक कर लेते हैं इस पेज का क्या हालत, क्या इस पेज से कंटेंट डालने पे कंटेंट का डिस्ट्रीब्यूशन बढ़ रहा है, क्या कंटेंट रिकमेंडेशन पे जा रहा है। इसके लिए मैं इस पेज पे चला जाऊंगा, ठीक है। अभी मैं इस पेज पे जाऊंगा और फिर पेज के कंटेंट का क्या हाल है वो भी आप लोगों को दिखाऊंगा। तो मैं चला आया सीधा पेज पे, जिस पेज पे अभी इश्यू आया हुआ है। अब इस पेज पे मैं वीडियोस पे जाऊंगा और वीडियो पे जाने के बाद हम क्रिएटर स्टूडियो पे विजिट करेंगे। तो मैं विजिट क्रिएटर स्टूडियो पे क्लिक कर दिया ताकि क्रिएटर स्टूडियो के अंदर जाके कंटेंट पे क्लिक करूंगा और कंटेंट पे जाने के बाद देखूंगा कि इस पेज का जो कंटेंट अभी डाला जा रहा है वो रिकमेंडेशन पे जा रहा है कि नहीं जा रहा है। तो ये मैं 4 नवंबर का एक वीडियो उठाता हूं जो कि 6 मिनट 38 सेकंड का है और इस वीडियो का मैं जाके देखूंगा व्यू इनसाइट, क्योंकि व्यू इनसाइट से हमें पता चलेगा ये वीडियो रिकमेंडेशन पे जा रहा है कि नहीं जा रहा है। अगर रिकमेंडेशन पे जा रहा है इसका मतलब है भले पेज पे growth at risk हो मगर रिकमेंडेशन Facebook ने बंद नहीं किया है, ग्रोथ को कहीं से अटक नहीं दिया है। अब थोड़ा सा नीचे मुझे जाना पड़ेगा स्टेट को दिखने के लिए और आप देख सकते हो इस पेज का रिकमेंडेशन जो है वो 80% है, यानी कि 80% इस कंटेंट को Facebook रिकमेंडेशन पे लेके जा रहा है। तो यहां से एक स्टेटमेंट क्लियर है कि भले पेज growth at risk हो, अगर पेज का रिकमेंडेशन बंद नहीं हुआ है, प्रोफाइल का रिकमेंडेशन बंद नहीं हुआ है, तो उस प्रोफाइल से अगर पेज पे कंटेंट डाला जाता है तो वो कंटेंट Facebook रिकमेंडेशन पे लेके जाता है, यानी कि डिस्ट्रीब्यूशन को बढ़ाता है, ये रिकमेंडेशन बढ़ाया है, इसीलिए इस कंटेंट पे 80.3% का रीच मिला है। तो यहाँ से एक स्टेटमेंट क्लियर हो गया कि यहाँ पे जो हमने देखा था कि हमारा जो पेज का रिकमेंडेशन सेक्शन में growth at risk है, इसके वजह से कहीं से भी Facebook ने इस पेज का ग्रोथ को अटक दिया है, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। तो इस प्रोफाइल से पेज पे कंटेंट डालते रहो और ऐसे चीज़ों पे सिर्फ आपको नॉलेज जो है वो चाहिए, ताकि आप समझ पाओ कि ये इशू आने पे भी हमारा पेज का रीच नहीं घटता है। अब ये इशू आया और साथ में जो प्रोफाइल का रिकमेंडेशन है वो बंद हो गया, पेज का रिकमेंडेशन जो है बंद हो गया, फिर growth at risk का असर आपके पेज पे होगा, आपके प्रोफाइल पे होगा। फिलहाल इस पेज के केस पे, इस केस मतलब इस पेज के सरकमस्टेंसेस पे कोई इशू नहीं है, पेज भी अच्छा खासा दौड़ेगा, प्रोफाइल भी अच्छा खासा दौड़ेगा। सिर्फ ये ध्यान रखना है फिर से कोई कम्युनिटी स्टैंडर्ड का या कॉपीराइट का वायलेशन पेज के स्टेटस पे ना आ जाए, पेज के क्वालिटी को खराब ना कर दे। अगर खराब करेगा तो फिर अब जो ये रिस्क दिखा रहा है, यानी कि वार्निंग दिखा रहा है, तब वो रिस्ट्रिक्शन में चेंज हो जाएगा, तब जाके पेज का रिकमेंडेशन बंद हो जाएगा, प्रोफाइल का रिकमेंडेशन बंद हो जाएगा। तब अगर उस प्रोफाइल से पेज पे कंटेंट डाला जाएगा, किसी एक का भी रिकमेंडेशन बंद होगा तो फिर पेज का कंटेंट का रिकमेंडेशन नहीं मिलेगा, डिस्ट्रीब्यूशन नहीं मिलेगा और पेज वायरल फैक्टर नहीं आएगा। बाकी ये जो growth at risk है ये हटेगा तब जब आपके पेज से, पेज स्टेटस से ये वाला प्रॉब्लम दी एंड हो जाएगा, और ये दी एंड होगा जब आया है इशू तब से लेके 12 महीने बाद। तो होप गाइज आज के इस वीडियो से आपको पूरा समझ आ चुका है कि पेज का रिकमेंडेशन पे अगर growth at risk दिखाए या प्रोफाइल के रिकमेंडेशन पे growth at risk दिखाए तो घबराना बिल्कुल भी नहीं है। होप इस नॉलेज को काम पे लगा के आगे आप लोग आपके पेज को ग्रो करोगे और आपके पेज का रिकमेंडेशन को भी ठीक रखोगे और पेज का वायलेशन को भी धीरे-धीरे हटा ही दोगे। इसी नोट पे वीडियो को करूंगा एंड। अगर वीडियो पसंद आया है दबा के लाइक कर देना, कोई भी दोस्त मेरे चैनल पर नए आए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूं अगले वीडियो के साथ, तब तक आप लोग खुश रहो, आबाद रहो और मैं का नाम करो दोस्तों, बाय।